हेलो दोस्तों, मैं हूं Rishabh Chatterjee. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं netflix और jio fiber के ऑफर के बारे में। तो वीडियो को पूरा देखिए, अगर इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक जरूर करना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate rcmediahouse। तो इस मंथ के लिए मैंने लिया था 1499 plan and 1499 plan से ये प्लान या इससे ऊपर का कोई भी प्लान लेते हैं jio fiber में तो अभी ऑफर है कि आपको netflix भी फ्री मिलता है, ठीक है। तो अभी netflix फ्री मिलता है तो आपको कैसे ये मिल सकता है एंड क्या-क्या मतलब मिलता है एक्चुअली netflix में, तो उसके बारे में थोड़ा सा बात करेंगे। तो बेसिकली जब आप रिचार्ज कराते हैं राइट 1499 प्लान में, तो आपको माई जियो का जो ऐप रहता है उसमें एक नोटिफिकेशन आ जाता है, ठीक है। जैसे मैं दिखाता हूँ कैसे नोटिफिकेशन आता है, तो ऊपर ऐसे एक नोटिफिकेशन आ जाता है कि एक्टिवेट नाउ। जब आप एक्टिवेट नाउ पे क्लिक करते हैं तो एक सेपरेट और एक पेज जैसे खुल जाता है माई जियो ऐप में ही। तो उसमें आपको बोलता है कि यूजर नेम एंड पासवर्ड डालने के लिए। तो आइदर अगर आपने ऑलरेडी एक बार netflix में कभी बनाया था एंड अभी रिचार्ज नहीं कराया है तो वो वाला यूज कर सकते हैं, नहीं तो मैंने जो किया वो है कि एक सेपरेट और एक ईमेल आईडी जो कभी भी मैंने netflix में यूज नहीं किया था वो डाला, तो नया उसमें सब डिटेल्स भरना पड़ा, नाम, फिर ईमेल आईडी, फिर नया पासवर्ड बनाना पड़ा। तो वो डालने से netflix का अकाउंट बन गया। तो netflix एंड जियो का जो भी कोलैबोरेशन है उससे मेरा एक netflix अकाउंट बन गया जो फ्री प्लान में है, ठीक है। अभी ये फ्री प्लान क्या मिलता है हमको netflix में, ये मिलता है 499 प्लान, ठीक है। Now one of the main things जो इसमें आपको जानना चाहिए कि इसमें आपको इसको बोलते, बोलते हैं basically basic plan, okay. Netflix में आप नॉर्मली भी ये प्लान ले सकते हैं, तो इसका बोलते हैं बेसिक प्लान। बेसिकली ये 499 या 500 रुपीस का प्लान है। इसमें हमको एचडी आप नहीं देख सकते, ठीक है, एचडी मूवीज, एचडी शोज नहीं देख सकते, अल्ट्रा एचडी तो छोड़ ही दीजिए। नंबर ऑफ स्क्रीन्स जो आप देख सकते हैं वो है 1, so at a time 1 ही देख सकते हैं at the same time. Laptop, TV, phone, tablet सभी में देख सकते हैं एंड मूवीज, टीवी में कोई भी लिमिट नहीं है, जितना भी चाहिए आप देख सकते हैं, ठीक है। तो बेसिकली जब आप, आ, ये लॉगिन कर जाते हैं अपने अकाउंट से तो उसके बाद आपको दिखाता है ऐसे एक पेज, ठीक है। तो ये पेज में आपको बताता है कि आपके प्लान में क्या मिलता है एंड आप अपग्रेड या डाउनग्रेड कभी भी कर सकते हैं। तो एक्चुअली अपग्रेड का ऑप्शन ही बेस्ट रहता है, डाउनग्रेड मतलब अगर आप ज्यादा प्लान में है तो डाउनग्रेड कर सकते हैं, बट हम ऑलरेडी बेस प्लान में है तो इससे हम खाली अपग्रेड ही कर सकते हैं। तो दो अपग्रेड का ऑप्शन मिलता है, एक है स्टैंडर्ड, एक है प्रीमियम। स्टैंडर्ड में एचडी मिलता है, वेरस प्रीमियम में 4K plus number of screens भी इंक्रीज हो जाता है।
तो उसके लिए डेफिनेटली आपको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। जैसे स्टैंडर्ड में जाएंगे जिसमें एच डी अवेलेबल रहता है, उसमें 150 पर मंथ देना पड़ता है एंड प्रीमियम में 300 पर मंथ। अभी इसमें स्टार ही है, ठीक है दोस्तों, जैसे अभी एच डी एंड मतलब प्रीमियम में स्टार लिखा हुआ है, मतलब स्टार का मतलब है एक्चुअल प्राइस में भी lower depending on your Jio package and will be reflected on your Jio bill. तो एक्चुअली ऐसे करके हो जाता है आपका प्लान सिलेक्ट है, netflix ऑन हो जाता है। इसके बाद आपको पूछता है कौन सा लैंग्वेज आप देखना चाहते हैं, कुछ सिलेक्ट कीजिए, जैसे netflix का नॉर्मल जैसे रहता है वो प्रोसेस होने के बाद आपका netflix ऑन हो जाता है, ठीक है। ऑन होने के बाद जैसे मैंने अपना सेट टॉप बॉक्स में netflix लॉगिन किया तो पहले चीज जो दिखाता है वो है कि do you want to upgrade your plan to H D pack, मतलब जो इनके हिसाब से जो स्टैंडर्ड पैक होता है, स्टैंडर्ड नहीं उसको क्या बोलते हैं, प्रीमियम पैक, राइट, हाँ हाँ स्टैंडर्ड ही, स्टैंडर्ड ही बोलते हैं। तो standard pack for 150 per month. अभी अगर आप उसको अपग्रेड करेंगे तो कितना एग्जैक्ट होता है वो मुझे पता नहीं है, क्योंकि मैंने तो अपग्रेड नहीं किया, क्योंकि मेरे पास और एक सेपरेट netflix अकाउंट था, तो एक्स्ट्रा और दे के वो चेक करना अभी के लिए तो पॉसिबल नहीं था। But I think so around 150 के करीब ही होगा। अगर आपने यूज किया है netflix का ऐसे जियो अपग्रेड कर कर, तो डेफिनेटली हमें कमेंट सेक्शन में बताना एग्जैक्टली कितना कॉस्ट पड़ता है, क्या 150 ही पड़ता है कि उससे ज़्यादा, जितना लिखा है उससे थोड़ा ज़्यादा पड़ता है। डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में बताना दोस्तों। तो मैंने तो अपग्रेड नहीं किया, फर्स्ट में ही पूछता है कि do you want to upgrade, तो अगर आप अपग्रेड करेंगे तो मोस्टली आई थिंक आपका माई जियो ऐप में वो रिफ्लेक्ट करेगा you have to pay this much due I think, क्योंकि बिलिंग जियो के साथ होता है, netflix का सेपरेटली नहीं होता है, जियो में ही बिलिंग होगा, तो आई थिंक सो वहां पे करना पड़ेगा। बट ये मैंने नहीं ट्राई किया है, तो मैंने नो थैंक्स करके नॉर्मल खुल गया। तो इस प्लान में हमको बेसिकली 480p का हमको जो पिक्चर क्वालिटी रहता है वो दिखता है। अगर आप मुझसे पूछे फ्रैंकली ये उतना कुछ खास नहीं है दोस्तों, जो netflix का हमें फ्री मिलता है, इसमें आपको अपग्रेड करना ही पड़ेगा। विदाउट अपग्रेड करके पिक्चर क्वालिटी netflix जाना जाता है अपना पिक्चर क्वालिटी के लिए। एंड अगर आप वो एचडी में भी नहीं देखेंगे तो उतना मज़ा नहीं आएगा दोस्तों। मैंने चेक करा कि देख सकते हैं क्या, बट वो पुराना, मतलब हम लोग पुराने ज़माने का मूवीज़ देखते थे तब जब डीवीडी में आता था, वैसे क्वालिटी तब तो अच्छा लगता था, बट अगर आप अभी हम देखें तो उतना कुछ खास नहीं लगता। वैसे ही अभी ये वाला भी अगर हम देखेंगे netflix का प्लान, उतना कुछ खास नहीं लगता। मोबाइल पे भी मैं देखा ठीक ठाक है दोस्तों, बट मोबाइल पे भी आजकल हम सब कुछ एचडी, जैसे अगर आप यूट्यूब वीडियो भी देख रहे होंगे, हो सकता है एचडी में ही देख रहे हैं, एटलीस्ट 720p पे देख रहे होंगे।
या 480p में ठीक ठाक चल जाता है, बट मैं पर्सनली सेवन एटलीस्ट 1080p में ही देखता हूँ, नहीं तो थोड़ा कनेक्शन खराब रहे तो 720p। तो उसमें उसमें से फिर 480p में आना उतना कुछ खास नहीं था। इट्स मैनेजेबल, बट netflix अगर एक्सपीरियंस करना है तो मैं तो बोलूँगा एच डी वाला लीजिए, तो फिर आपको एक्स्ट्रा देना ही पड़ेगा। तो ये जो फ्री मिलता है दोस्तों, नॉट मच ऑफ यूज, तो आपको फिर से एक्स्ट्रा देना ही पड़ेगा। तो अगर आप सोच रहे थे ये netflix वाला, मतलब ये पैक लेके फ्री जियो के साथ netflix आराम से यूज करेंगे, तो नहीं, आपको फिर से एक्स्ट्रा देना ही पड़ेगा टू गेट एटलीस्ट मिनिमम जो क्वालिटी आपको आपको देखकर अच्छा लगेगा वैसे क्वालिटी। 480 जो अभी मिलता है हम हमको उसमें ठीक ठाक चल जाता है। तो प्रोसेस हुआ सिंपल दोस्तों, बट जो netflix का हमें एक्सपीरियंस चाहिए वो नहीं मिल रहा है, उसके लिए आपको फिर से एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। तो यही प्रोसेस था। अगर आपको और कोई क्वेश्चंस है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है। छोटा सा इन्फॉर्मेशन अगर इन्फॉर्मेटिव लगा तो लाइक ज़रूर कर देना दोस्तों। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate rcmediahouse। आज के लिए इतना ही था दोस्तों, फिर से अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye and stay safe.